कल 22 जनवरी जिसका सभी को इंतजार है और अयोध्या में तो एक भव्य कार्यक्रम होगा ही, लेकिन उसके साथ ही साथ देश के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग इंतजाम किया गया है। मंदिर सजे हुए हैं, खूबसूरत तरीके से सड़कों को सजाया गया है, घरों को लोग सजा रहे हैं। लेकिन दिल्ली के गीता कॉलोनी में हम मौजूद हैं, यहाँ क्या तस्वीर है वो दिखाना जरूर बनता है, क्योंकि यहाँ सबसे पहले तो हनुमान मंदिर की तस्वीर दिखा देते हैं। बड़ी एक हनुमान जी की जो मूर्ति है उसको डेढ़ साल से बनाया जा रहा था और कल ही यानी कि खास मौका है, कल अयोध्या में जिस तरह से प्राण प्रतिष्ठा होगी और उसके बाद ही ये हनुमान जी की जो मूर्ति है उसके ऊपर जो पर्दा लगा हुआ है उसको भी कल हटाया जाएगा। और उसके अलावा आप जरा देखिए, मंदिर को बेहद खूबसूरती से सजाया गया है, लाइटिंग यहाँ पर बहुत जबरदस्त है। उसके अलावा अगर चौराहे की बात करें, सड़कों की बात करें तो आप देखिए जरा जय श्री राम के भगवा झंडे, उसके अलावा आप देखिए यहाँ पर प्रभु राम की तस्वीरों वाले झंडे वो सब लगाए गए हैं। और उसके अलावा आप देखिए कि जितने भी घर, जितनी भी बिल्डिंग्स यहाँ पर हैं, सभी को सजाया गया है। क्योंकि कल सबसे बड़ी बात यह है कि 22 तारीख का जो अयोध्या में आयोजन है, जो कार्यक्रम है, उसका लाइव टेलीकास्ट यहाँ से होगा, जिसके लिए एक बड़ा मंच यहाँ मंदिर के बाहर लगाया जाएगा। मैं दिखाऊं जरा कि मंच कहाँ लगेगा। मंच जो है इस तरफ लगेगा और उसके लिए जो सामान है वो आ चुका है, उसकी तैयारी जो है वो शुरू हो चुकी है। कल एक बड़ा स्क्रीन लगाया जाएगा। कल अयोध्या में जो कार्यक्रम है उसका लाइव टेलीकास्ट यहाँ पर होगा। हजारों लोग यहाँ पर मंदिर के बाहर बैठेंगे और यहाँ पर देखेंगे उस कार्यक्रम को। उसके अलावा यहाँ पर क्या कुछ होगा, यहाँ पर इकतीस हजार दिए जो है वो जलाए जाएंगे। अब एक एक करके बात कर लेते हैं। सर, सबसे पहले तो आप बता दीजिए क्या कुछ इंतजाम, क्या कुछ तस्वीर दिल्ली में देखने के लिए मिलेगी कल?
दिल्ली में तो दिवाली मनेगी, ये तो दिवाली दोबारा दिवाली मनाई जा रही है। एक तो दिवाली हमारी उस समय होती है और एक दिवाली हर साल शायद 22 जनवरी को मनाई जाएगी। और ये हमारा सौभाग्य है कि हम इस पीढ़ी में पैदा हुए हैं कि अयोध्या जी में रामलला वहाँ पे विराजमान होंगे। और एक चीज़ मैं और बताना चाहता हूँ कि 22 जनवरी अयोध्या जी में तो बाद में डिसाइड हुआ, हमारा पहले डिसाइड हो चुका था कि हनुमान जी की मूर्ति को हमने 22 जनवरी का अनावरण करना है।
क्या इत्तेफाक है।
ये इत्तेफाक है, संजोग।
सर, सर आप जरा पास में आ जाइए। संदीप जी, आप मुझे ये बताइए कि क्योंकि आप निगम पार्षद भी हैं, इंतजाम भी देख रहे हैं, इलाके में भी जा रहे हैं, गीता कॉलोनी में हम बड़ी भव्य तैयारी जो है देख रहे हैं कल के लिए। कल क्योंकि इस मंदिर में जो है वो भी लोग दर्शन के लिए आएंगे ही और बड़ी मूर्ति का जो पर्दा है वो भी हटेगा। उसके अलावा अयोध्या में जो बड़ा कार्यक्रम हो रहा है उसको लेकर कितने एक्साइटेड है इलाके?
देखिए, अगर मैं अपने वार्ड की बात करूं, आप किसी भी जगह चले जाएं, चाहे पतली गली में चले जाएं, चाहे बाजार में, हर जगह सजावट है। और ऐसी सजावट मैंने आज तक अपनी ज़िंदगी में नहीं देखी। लोगों में उत्साह है, कंपटीशन है, मेरा बाजार ज़्यादा अच्छा सजेगा या आपका सजेगा या मैं भजन कीर्तन करूंगा। कल कम से कम कम से कम पूरे वार्ड के अंदर 40 से 50 कार्यक्रम है, हर मंदिर में कार्यक्रम है, स्क्रीन लग रही है, एलईडी लग रही है, शाम को भी भजन संध्या है और इतने लंगर के मेरे पास इनविटेशन है। मुझे लग रहा है कि अगर एक एक चम्मच भी लूँगा तो रात भर जो है वो इतना पेट भर जाएगा कि मैं बता नहीं सकता। तो ज़बरदस्त उत्साह, ज़बरदस्त एकता और राम मंदिर का ये जो सपना है 500 सालों के बाद ये जो साकार हुआ है और जो बलिदान हुए हैं उन्हें भी लोग याद कर रहे हैं जिन उन बलिदानियों को। तो ये बड़ा उत्साह है समाज में, एक नई शक्ति और जागृति जो फैली है उसमें देश आगे बढ़ेगा।
नई शक्ति और उत्साह, नई शक्ति और उत्साह की बात यहाँ पर की जा रही है। यहाँ पर एक एक करके आप लोगों से भी जरा बात कर लेते हैं। सर मुझे ये बताइए कि मैं देख रही हूँ कि गीता कॉलोनी में चाहे घर हो या कोई कमर्शियल बिल्डिंग हो, सभी को एक बहुत खूबसूरती से सजाया गया है, लाइटिंग है और ये सिर्फ आज से नहीं है, मैं देख रही हूँ दो तीन दिन से ये सजावट चल रही है। कितना उत्साह है कल के लिए?
मैम उत्साह इस बात का है कि भगवान राम मुद्दा होता है, एक हम खेल खेला करते थे छोटा सा रुमाल फेंक के, जीतता वो था जो रुमाल उठा के भाग गया। हमारे मोदी जी ने एक अंदर विश्वास से, अंतरात्मा से एक डिसीजन लिया और डिसीजन लेने वाला नेता ही हिंदुस्तान के लिए काबिल है। और जिसने इतना भव्य राम मंदिर जिसे 500 साल से लड़ते आ रहे थे और फंसा हुआ था इधर उधर, लेकिन हिंदुस्तान के लिए ये जमात आने वाली पीढ़ी याद रखेगी, हमारे राम को कोई वापस लेके आया तो वो मोदी जी लेके आए। मैं कांग्रेसी हूँ, लेकिन उसके बाद आज से मैं आपको बताता हूं कि मैं कांग्रेसी नहीं हूं। क्यों? इस देश के लिए जो नहीं, हम उसके लिए नहीं, देश जिसके साथ है उसके लिए।
कहीं ना कहीं इसके साथ साथ सियासत भी देखी जा रही है आसपास। आप जो है बहुत खूबसूरत जय श्री राम और भगवा रंग के शॉल पहने हुए हैं, इस पर क्या कहेंगे? एक तरीके से माहौल पूरा,
ये हमारे राम ये हमारे रामलीला कमेटी में राम जी बनते हैं।
देखिए ऐसा है, सजा तो सारा पूरा इंडिया सजा हुआ है, पूरा भारत सजा हुआ है। उसी देखते हुए हमने अपनी गीता कॉलोनी को सजाया है। इक्यावन फुट हनुमान जी की मूर्ति का अनावरण कर रहे हैं, जिसकी हमने भजन संध्या सुंदरकांड से स्टार्ट करी है कि हमारे को अब आने वाली पीढ़ी को पता रहेगा कि राम जी के कितने बलिदान थे, राम जी ने कितना त्याग करा। वही हम आगे आप दिखाना चाहते हैं कि राम जी के अपने उस पर सत्य पे चलो, उनके कर्मों पे चलो। सबको जय श्री राम।
कल के लिए कितना एक्साइटमेंट है यहाँ सब?
बहुत एक्साइटेड। देखिए बच्चा बच्चा राममय हो रहा है, इसी को राम राज्य बोलते हैं। जय श्री राम, जय श्री राम।
यहाँ पर बेहद खूबसूरत तस्वीर जो है वो देखने के लिए मिल रही है। दिल्ली में अलग-अलग जगह जो है वो डेकोरेशन है और कल के लिए तैयारी है, बड़े स्क्रीन लगाया जा रहा है ताकि अयोध्या में जो कार्यक्रम है, प्राण प्रतिष्ठा है रामलला की, उसको लोग लाइव टेलीकास्ट उसका देख सके। और उसके अलावा दिल्ली में अलग-अलग जगह कार्यक्रम है और देश भर में ऐसे ही कार्यक्रम है जिसके लिए लोगों की जो गूंज है वो काफी कुछ बता रही है। कैमरा पर्सन रत्नीश पांडे के साथ मदीहा खान, ABP NEWS, दिल्ली।